हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं top MCQs on Gopal Krishna Gokhale, जो कि एक इंडियन पॉलिटिकल थिंकर साथ ही साथ इंडियन फ्रीडम फाइटर थे। इस वीडियो में हमने उनके जो theories thoughts को MCQs की फॉर्म में कवर करने का प्रयास किया है एक ही वीडियो में। तो अगर आपको इस तरह का कंटेंट और भी चाहिए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और like कीजिए ताकि चैनल को और बूस्ट मिल सके और साथ ही साथ हमें motivation मिल सके और, और डबल एनर्जी के साथ काम करने के लिए। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट MCQ के साथ। Today's first MCQs, who was the mentor of Gopal Krishna Gokhale? Gopal Krishna Gokhale ji का मेंटर किसे का माना जाता है, उनके गुरु कौन थे? A Bal Gangadhar Tilak, B Mahadev Govind Ranade, C Lala Lajpat Rai, D Aurobindo Ghosh. तो उनके गुरु का क्या नाम था जिन्होंने उनको, जिनके आइडिया से वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई थे? The right answer is option number option number B Mahadev Govind Ranade ji उनके जो है मेंटर माने जाते हैं। महादेव गोविंद रानडे जो है, जिनका टाइम पीरियड था, गोपाल कृष्ण उनका डिसाइपल रहे थे, वो उनके शिष्य रहे थे। टाइम पीरियड क्या है, 1887 से लेकर 1901 तक जो है उनके शिष्य रहे। और उनके जो आइडियाज़ हैं जैसे ह्यूम मॉरल वैल्यूज़ का और कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। तो इन्हीं आइडियाज़ के कारण वो उन्होंने जो है मॉडर उनको मॉडरेट ग्रुप का लीडर भी माना जाता है, क्योंकि वो उन्होंने उस ग्रुप को लीड भी किया है। He was inspired from the idea priority to consciousness in all human activities. उनका मानना था कि कॉन्शियसनेस को प्रायोरिटी दी जानी चाहिए और मॉरल वैल्यूज़ को इन पॉलिटिक्स में, और साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड को अडॉप्ट करना चाहिए as a political for political agitation. अगर आपको राजनीतिक विरोध करना है तो उसके लिए जो है कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड को अडॉप्ट कीजिए। तो चलिए next, in which of the following session Gopal Krishna Gokhale became president of Indian National Congress? वो किस सेशन में उनको जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया गया था, और हालांकि वो एक इम्पोर्टेंट सेशन भी है, उसकी बहुत ज़्यादा महत्व है इन इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। A Calcutta session, B Belgaum session, C Madras session, D Banaras session. तो राइट आंसर क्या होगा? The right answer is option number D Banaras session. जो कब हुआ था? बनारस सेशन जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का इन 1905 में हुआ था, उसमें उनको जो है क्या बनाया गया था, उनको प्रेसिडेंट चुना गया था। और इस इस जो सेशन का इम्पोर्टेंस क्या है, वहाँ पे स्वदेशी एंड बायकाट मूवमेंट को चलाया गया था। किसके खिलाफ? पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था 1905 लॉर्ड कर्जन के द्वारा, उसके खिलाफ जो है स्वदेशी एंड बायकाट मूवमेंट अडाप्ट की थी। हालांकि वो स्वदेशी मूवमेंट को उन्होंने एक्टिवली सपोर्ट किया, लेकिन वो बायकाट मूवमेंट को उतना ज़्यादा फेवर नहीं करते थे।
Next, Gopal Krishna Gokhale was the political guru of which Indian leader? वो किस इंडियन लीडर के पॉलिटिकल गुरु माने जाते हैं? A Bal Gangadhar Tilak, B Subhash Chandra Bose, C Mahatma Gandhi, D Rabindranath Tagore. तो उनको वो किस फ्रीडम फाइटर के पॉलिटिकल गुरु थे? The right answer is option number C, Mahatma Gandhi. वो महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु थे और उन्होंने जो स्पिरिचुअलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स का जो कंसेप्ट है और कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स का, तो ये जो है उन्होंने वहाँ से अडाप्ट किया था, स्पिरिचुअलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स। गांधी जी मानते हैं politics without religion is death trap, वो इथिकल मॉरल वैल्यूज़ की बात करते हैं इन पॉलिटिक्स। तो ये आइडियाज़ जो है उन्होंने Gopal Krishna Gokhale, जो उनके गुरु माने जाते हैं, पॉलिटिकल गुरु, उनसे अडॉप्ट किए थे। Next question, in which of the following college Gokhale was appointed as a professor of history and economics? उन्होंने as a professor of history and economics किस कॉलेज में ज्वाइन किया था? A Fergusson college, B Jamia Millia Islamia, C Queen Mary's college, D Vidyasagar college. The right answer is option number A, Fergusson college में जो है उन्होंने as a professor of history and economics work किया था। In 1902 ही रिज़ाइन फ्रॉम, उन्होंने 1902 में जो है कॉलेज से रिज़ाइन करके जो है पॉलिटिक्स में एक्टिवली पार्टिसिपेट किया और एज एज अ सेक्रेटरी जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस में काम किया। बाद में उनको प्रेसिडेंट भी बनारस सेशन में बनाया गया इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन का। Next question, when did Gopal Krishna Gokhale establish the Servants of India Society? जो उनकी उनके द्वारा जो एक सोसाइटी एस्टेब्लिश की गई थी सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, वो कब एस्टेब्लिश की गई थी? A 1904, B 1905, C 1906, D 1908। तो राइट आंसर क्या होगा? जो मैंने ये MCQ आपके लिए लाए हैं, इसमें हम मैंने फैक्चुअल डाटा के साथ साथ जो है कंसेप्चुअल भी कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए मैंने explanations की स्लाइड्स भी तैयार की हैं। तो आप आई होप जो आपका बोथ जो है conceptual as well as factual understanding होगी थिंकर्स के बारे में, उनके आइडियाज़ को कवर करने में आपको मदद मिलेगी। तो उन्होंने जो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी कब एस्टेब्लिश की थी? Right answer is option number B 1905। अब देख लेते हैं सर्वेंट्स ऑफ सोसाइटी कब कैसे, उसका पर्पस क्या था, तो वो कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। The main motive of Servants of India Society was to train youth. उसका मतलब मकसद क्या था? यूथ को एजुकेट करना, ट्रेन करना, ताकि जो है वो पब्लिक रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझे, in the spirit self sacrifice, अपने आप को त्याग कर सकें, अपने सेल्फ इंटरेस्ट को त्याग करके जो लोगों की सेवा के लिए काम करें। Moral upliftment of masses, masses का जो मॉरल अपलिफ्टमेंट, उनको उनको जो उनके अंदर जो कॉन्शियसनेस है उसको बढ़ाना, उनको एजुकेट करना, अवेयर करना, तो इस तरह के जो मोटिव था किसका, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का।
Next question, Gopal Krishna Gokhale became the member of which of the following council? वो किस काउंसिल के जो है मेंबर बने थे? A Bombay Legislative Council, B Imperial Legislative Council, C both of these, या D none of these. The right answer is option number C, both of these. Bombay Legislative Council as well as Imperial Legislative Council, वो दोनों के जो है प्रेसिडेंट, सॉरी, मेंबर बने थे। Between 1819 to 1902 he was member of Bombay Legislative Council and 1902 to उसकी उनकी जब डेथ हुई थी 1915 तक वो एज अ वर्क किया उन्होंने इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल में as a member. Next question, choose the incorrect about Gopal Krishna Gokhale. Gopal Krishna Gokhale ji के बारे में क्या सही नहीं है? A he had faith in British liberalism, उनको जो है ब्रिटिश लिबरलिज्म में फेथ था और लिबरल आइडियोलॉजी थी जो ब्रिटिश की, उसमें उनका विश्वास था। B he was an extremist leader, वो एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे, गरम दल के नेता थे। C he had criticise British economic policy, उन्होंने ब्रिटिश इकोनॉमिक पॉलिसी को क्रिटिसाइज किया। डी नन ऑफ दीज। तो क्या सही नहीं है? तो right answer is option number B आपको मिल चुका होगा, क्योंकि वो moderate group of Indian National Congress के अहम लीडर माने जाते हैं, तो इस हिसाब से he was an extremist leader जो है गलत है। उन्होंने ब्रिटिश इकोनॉमिक्स पॉलिसी को क्रिटिसाइज़ किया और ब्रिटिश लिबरल आइडियोलॉजी में जो है वो फेथ रखते थे, ब्रिटिश लिबरलिज्म को उन्होंने अडॉप्ट किया, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड में विश्वास रखते थे। वो मॉडल लीडर थे, मॉडल लीडर थे who believed in constitutional method like prayer, petition and propaganda, इन मेथड्स में विश्वास रखते थे। He consider that British economic policy और मल्टीप्लाइड, उनका मानना था, उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया ब्रिटिश की जो इकोनॉमिक पॉलिसी इंडिया में, क्योंकि वो मानते थे कि पॉवर्टी का कारण जो है ये ब्रिटिश इकोनॉमिक पॉलिसी है, वो उसके कारण जो है इंडिया जो इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो दिन ब दिन गरीब होती जा रही है। Next, where did Gopal Krishna Gokhale was born? Gopal Krishna Gokhale ji कहाँ पैदा हुए थे? A Hooghly Bengal, B Ratnagiri Maharashtra, C Faizabad UP, D Bhopal Madhya Pradesh. तो कहाँ पैदा हुए थे? The right answer is option number B Ratnagiri Maharashtra में उनका जन्म हुआ था। Gopal Krishna Gokhale जो है Kotluk in district Ratnagiri in modern day Maharashtra in ninth May 1866 में जो है पैदा हुए थे। Next question, Gokhale had played important role in which of the following? उन्होंने इनमें से किस में जो है अपना एक अहम भूमिका अदा की? A August offer, B Morley Minto reforms, C Montagu Chelmsford reforms, D all of the above. तो कहाँ पे जो है उन्होंने अपनी एक अहम कंट्रीब्यूशन दी The right answer is B, Morley Minto reform जो लाए गए थे उसमें उन्होंने जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट किया उस ड्राफ्ट्स को तैयार करवाने में। At the Indian National Indian Legislative Council member Gokhale played a key role in framing the Morley Minto reforms in 1909। 1909 का जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म है वहाँ पे उन्होंने उस, उसमें जो है काउंसिल के मेंबर थे। Admission of Indian to the secretary of states council, उन्होंने जो इंडियंस की जो है एडमिशन करवाने के लिए, मतलब इंडियंस को भी इंक्लूड किया जाना चाहिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट्स काउंसिल में, to the executive council and to the executive council of Bombay and Madras में भी इंडियंस को इंक्लूड किया जाना चाहिए। इसके लिए उन्होंने अपनी डिमांड्स रखी और उनको पूरा करवाया। Next question, which of the following newspaper was started by Gokhale? Gopal Krishna Gokhale ji के द्वारा कौन सा न्यूज़पेपर स्टार्ट किया गया? The Hitavada, B Nil Darpan, C Harijan, D Maratha. तो राइट आंसर इज क्या होगा? Right answer, right answer is option number A Hitavada, जो उनके द्वारा न्यूज़पेपर एडिट किया जाता था। The Hitavada English daily newspaper था, वह started by Gokhale in 1911 in Nagpur. Nagpur में स्टार्ट किया गया था 1911 में। Next question, who was the founder of Sarvajanik Sabha journal? Sarvajanik Sabha journal जो थी उसके फाउंडर कौन थे? A Mahadev Govind Ranade, B Gopal Krishna Gokhale, C Bal Gangadhar Tilak and D Bipin Chandra Pal. तो आपको राइट आंसर मिल चुका होगा Sarvajanik Sabha journal. The right answer is option number A Mahadev Govind Ranade ji जो उनके फाउंडर थे। हालांकि बाद में जो है इस न्यूज़पेपर में, इस जर्नल में गोपाल कृष्ण गोखले जी ने भी काम किया और अपनी कंट्रीब्यूशन दी। Gokhale was also associated with Sarvajanik Sabha journal started by Govind Ranade. Sarvajanik Sabha act उन्होंने फाउंड किया था, किसने? गोपाल कृष्ण, महादेव गोविंद रानडे ने, लेकिन गोपाल कृष्ण गोखले ने भी अपनी कंट्रीब्यूशन दी थी। Sarvajanik Sabha act as a mediator between government and peasant, वो इसका मकसद क्या था? गवर्नमेंट और पीजेंट्स के बीच में जो है एक, एक मीडिएटर का काम करना, ताकि जो पीजेंट्स के राइट्स हैं उनको सरकार तक पहुंचाना। Next question, who called Gokhale as a jewel of Maharashtra and diamond of India? किसने जो है गोखले को jewel of Maharashtra and diamond of India कहा है? A Rabindranath Tagore, B Mahatma Gandhi, C Bal Gangadhar Tilak, D Bipin Chandra Pal. तो राइट आंसर क्या होगा? The right answer is option number C Bal Gangadhar Tilak ji ने उनको ज्वेल ऑफ महाराष्ट्र। हालांकि उनकी जो आइडियोलॉजीज हैं वो देखोगे आप टोटली डिफरेंट हैं और वो एक दूसरे को क्रिटिसाइज भी करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे को एक दूसरे की प्रशंसा भी करते हैं साथ ही साथ। तो ये ये एक्चुअल पॉलिटिक्स जो है उस समय एग्जिस्ट करती थी। Jewel of Maharashtra and diamond of India कहते हैं बाल गंगाधर तिलक जी उनको।
Ideological both are opponent, दोनों जो आइडियोलॉजिकली हैं, वैचारिक उनके मतभेद थे, लेकिन personally they had deep respect for each other. आप उनके व्यक्तिगत देखोगे तो उनको एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा क्या थी, रिस्पेक्ट थी, एक दूसरे का आदर सम्मान करते थे। Next question, which of the following statement is correct about Gokhale's idea of nationalism? जो उनका आइडिया ऑफ नेशनलिज्म था उसके बारे में क्या सही है? A, nationalism as a moral regeneration, nationalism क्या होती है, मॉरल रीजनरेशन होती है, पुनरुत्थान होता है। B, Gokhale had extended full support to Swadeshi movement but not as total boycott. उन्होंने स्वदेशी मूवमेंट को फुल सपोर्ट दिया, लेकिन उन्होंने जो है टोटल बायकॉट मूवमेंट को उतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया, सपोर्ट नहीं किया। He established Servants of India Society for moral upliftment of masses and social reform. उन्होंने Servants of India Society establish की ताकि लोगों का जो है मॉरल अपलिफ्टमेंट हो सके और सोशल रिफॉर्म्स लाए जा सकें। D, all of the above are correct, या फिर सभी जो ऊपर दिए गए हैं वो सही है उनके जो आइडिया ऑफ नेशनलिज्म के बारे में। The right answer is option number, कौन सा सही होगा? Option number D is correct. I hope video आपको अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लगी है वीडियो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। आपने इस वीडियो को वायरल बनाना ताकि मैं आपको लिए और भी इस तरह का कंटेंट आने वाले समय में ला सकूं। Next question, Gopal Krishna Gokhale had visited South Africa on the request of which Indian leader to settle the dispute related to the Indians? उन्होंने किस इंडियन लीडर की रिक्वेस्ट पर जो है साउथ अफ्रीका को विजिट किया था, क्योंकि वहाँ पे जो इंडियंस के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, इंडियंस के जो डिस्प्यूट थे उनको सॉल्व करने के लिए उन, उनको बुलाया गया किस लीडर के द्वारा? A Subhash Chandra Bose, B Aurobindo Ghosh, C Mahatma Gandhi, D Dadabhai Naoroji. तो राइट आंसर क्या होगा? Right answer is option number C, Mahatma Gandhi ji ने विज़िट किया था साउथ अफ्रीका में। उसी दौरान जो उनकी विज़िट के दौरान उन्होंने Gopal Krishna Gokhale को भी इनवाइट किया वहाँ पे आने के लिए, ताकि जो इंडियंस के डिस्प्यूट्स हैं उनको सेटल किया जा सके। At the request of Mahatma Gandhi, Gokhale visited South Africa in 1912 to raise the problem of Indian settle there. जो इंडियंस वहाँ पे रह रहे थे उनकी जो प्रॉब्लम्स थी, जो उनके मुश्किलात थी, उनको हल करने के लिए, जो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था उसको रेज करने के लिए जो है उनको बुलाया गया और महात्मा गांधी जी ने उनको बुलाया था वहाँ पे। Next question, choose the statement which are correct about Gopal Krishna Gokhale political thought. जो उनके पॉलिटिकल थाट्स है उनके बारे में क्या सही है? A, independence as immediate goal. उनका मानना था कि आज़ादी जो है इमीडिएट गोल मानते थे उनको, उनको तुरंत आज़ादी जो उनका लक्ष्य था। B, oppose the age of consent bill, जो एज ऑफ जो लड़कियों की जो एज बढ़ा बढ़ाई गई थी तो एज ऑफ कंसेंट बिल को उनको अपोज किया। First to remove evil social practice and then seek liberation from the Britishers. पहले सोशल इवल्स को जो है रिमूव किया जाना चाहिए, फिर उसके बाद वो ब्रिटिशर्स से आज़ादी लेना चाहते थे। या फिर D all of the above were correct, या फिर सभी जो ऊपर दिए गए हैं वो करेक्ट है। तो राइट आंसर क्या होगा, करेक्ट कौन सा है? Right answer option number C, क्योंकि इंडिपेंडेंस इमीडिएट गोल नहीं मानते थे, वो अल्टीमेट गोल मानते थे लेकिन इमीडिएट गोल नहीं मानते थे। वो चाहते थे कि पहले सोशल रिफॉर्म्स लाए जाएं, फिर उसके बाद जो है आज़ादी ली जाए। तो उन्होंने अपोज द उन्होंने एज ऑफ कंसेंट बिल को अपोज नहीं किया था, उसको उसको सपोर्ट किया था, क्योंकि वो मानते थे एज ऑफ कंसेंट से क्या होगा, जो गर्ल्स का जो प्रोसिक्यूशन हो रहा है जो उससे उनको बचाया जा सके। तो independence as a long term goal था उनका, ना कि इमीडिएट गोल था। उनका क्लैशेस हुआ तिलक के साथ इस, इस मुद्दे पर, एज ऑफ कंसेंट बिल पे, in which the age of consent was increase from ten to twelve, जहाँ पे एज ऑफ कंसेंट को इंक्रीज़ किया गया टेन टू ट्वेल्व। तो वहाँ पे वो मान Gopal Krishna Gokhale जी मानते थे कि ये एक सोशल रिफॉर्म्स है, इसलिए हमें इसको अडॉप्ट करना चाहिए, इससे ईवल्स जो है रिमूव होंगी। लेकिन तिलक मानते थे कि ब्रिटिशर्स को कोई हक नहीं है हमारे जो रिलीजियस या फिर सोसाइटी में इंटरफेयर करने का। तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। आई होप आज के MCQ आपके लिए अच्छे बेनिफिशियल होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, बने रहिए चैनल के साथ। इसी तरह का और भी कंटेंट आने वाले समय में आपको चैनल पर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को यहीं स्टॉप करते हैं आज के लिए। Thanks for watching.